कईज अगर आपका बजट करीब 14,000 रुपे के असपास है और यदि आपको एक अच्छा सा स्मार्टफोन पर्चेज करना है तो यह वीडियो आपके लिए है क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं करीब 14,000 रुपे के अंदर आने वाले टोप 3 बेस्ट स्मार्टफोन के ब यहां पर मैंने पिक किया है सैमसंग के गलेक्सी M30S स्मार्टफोन को और भी जो फॉन है वो सैमसंग गलेक्सी M30 सीरीज का एक अच्छा खासा फॉन है जो कि अच्छे खासे प्राइस रेंज पर आता है अपने साथ का फिछ स्पेक्स को भी लेकर आता है इसकी स्पेस्फि चलते आप का भी हाइंड गेम्स भी बिना किसी प्रोब्लम के खेल पाएंगे क्योंकि इस चिपसेट में आपको कोटेक्स A73 वाले कोर्स मिल जाते हैं जो कि 2.3 की कार्ड्स की स्पीड पर रन करते हैं इसके लावा फोन की एक एडवांटेज है यह है कि आप पर आपको डे सेल्फी कामरा के बात करें आप 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कामरा भी मिल जाता है फोन की जो दूसरी में एडवांटेज है वह इसकी अच्छी खासी लंबी बैटरी उसकी करीब 6000 मह की है अपर आपको फास्टार स्पोर्ट भी देखने को मिल जाता है साथे चार्जिंग के सब्सक्राइब तो यह था ओवरोल सेमसंग गलेक्सी M30S का पैकेज जो कि 14,000 रुपे के अंदर काफी अच्छा स्मार्टफोन खाजा सकता है अगर आपको सेमसंग के फोन अच्छे लगते हैं तो आप डेफिनिटली इस फोन के लिए जा सकते हैं जब बात करते हैं 14,000 स्मार्टफोन को अब यह जो फोन है वह अभी रिसेंटली इंडिया में मार्च में लों चुआ है और यह यह पी काफी अच्छी स्पैक्स अपने साथ लेकर आता है चलिए बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन के तो आपको 6.6 इंचीज की IPS LCD डिस्प्ले मिल जाती है जो क इसके लावा जो प्रोसेसर है वह भी काफी अच्छा है यहां पर स्नैपड्रगन 720G चिपसेट यूज किया गया है जो कि मिड्रेंज केटेगरी में सबसी अच्छा चिपसेट कहा जा सकता है यहां पर आप काफी हाई एंड गेमस बिना किसी प्रोब्लम के खेल पाएंगे आपको किसी भी तरह का कोई बीश्यू देखने को नहीं मिलेगा इसके लावा काईज फोन के कैमरा की बात करें आपको 48 प्लस 8 प्लस 5 प्लस 2 मेगापिक्सल काउंट के साथ क्वाड रियर केमरा सेट अप मिलता है साथ 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी दिया गया है फो अवरोल रेडमी के नोट नाइन प्रो का पैकेज जो कि एक काफी अच्छा स्मार्टफोन है 14 रुपर के प्राइस पॉंट पर और गाई जब फाइनली बात करते हैं हमारे नंबर वन स्मार्टफोन की जो कि आपको सबसी ज़्यादा वैली फॉर मनी प्रोवाइड करेगा तो यहां पर मैंने पिक किया है रियल में 6 स्मार्टफोन को अब यह जो फॉन है वो भी रिसेंटली इंडिया में मार्च 2020 में लॉंच हुआ था और काफी अच्छे प्राइस पॉंट पर इस स्मार्टफोन को लॉंच किया गया है चलिए बात करते हैं इसकी प्लकिन प्लस्टिक की बैक पैनल के साथा किन से इसरों में बौंस भी आपको काफी अच्छी यहां पटर रहे बिलीके हैं इस बात से पता लगा सकते हैं कि गेमिंग के लिए अचाही है फॉन कितना ज्यादा सही है इस फॉन में भी dedicated slot मिल जाता है जिसके जलते आप memory को expand कर पाएंगे और यहां पर आपको 64 Megapixel का quad rear camera setup भी दिया गया है फॉन में 16 Megapixel का selfie camera मिल जाता है जिसके जलते आप even low light में भी का सब्सक्राइब बैटरी भी दी गई है जो कि 30 वोट के फास्ट चाहर सब्सक्राइब के साथ आती है यह बात मेरे को personally काफी ज्यादा अच्छे लगी कि 14,000 पर आपको 30 वोट की फास्ट चाहर सब्सक्राइब देखने को मिल जाती है तो यह एक काफी अच्छी बात है इसके सब्सक्राइब लोग आपने चे कोमेंट सेक्षिन में बताइए कि आपके अनुसार 14,000 रुपे के अंदर कौँछा स्मार्फोन सब्सक्राइब से अच्छा है हमको जो स्मार्फोन अच्छा लगेगा हम उस कमेंट को पिन कर देंगी आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और अगर आप इस चैनल पर ने आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजेगा क्योंकि आम यहापर स्मार्टफोन से रिलेटिड ओसम कंटेंट डालते रहते हैं हम मिलते हैं और नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टेक केर और गुडबाई